हाँ बेटा, आपको खुशी होनी चाहिए कि आपकी बोर्ड परीक्षा की तारीख आ गई है। अब हम आपको इम्पॉर्टेंट पाठ कौन-कौन से हैं यह बताने जा रहे हैं, ठीक है। फ्लेमिंगो के बारे में हमने आपको इसके पहले वाले एपिसोड में बता दिया, ठीक है। आज हम आपको विस्टास के बारे में बताएंगे। विस्टास माने क्या होता है मालूम ना? विचार, ठीक है। तो इस पाठ, इस किताब से भी चार पाठ आपके इंपॉर्टेंट हैं। एक चीज़ और बताएं बेटा, जब आप बोर्ड परीक्षा में जवाब लिखने लगो तो अगर आपके गुरुजी कोई लॉन्ग क्वेश्चन बहुत लंबा लिखा दिए हैं, शॉर्ट क्वेश्चन बहुत लंबा लिखा दिए हैं, तो ध्यान रहे इतना लंबा आपको खींचने की जरूरत नहीं है। आपको वहाँ पर शब्द लिखे रहते हैं बेटा कि इतने से इतने वर्ड में आपका होना चाहिए। तो शॉर्ट आंसर 30 से 40 वर्ड के बीच में और लॉन्ग क्वेश्चन 80 वर्ड का मतलब एक पेज, यानी कि शॉर्ट क्वेश्चन 3 लाइन से अ-, 5 लाइन के बीच में होना चाहिए और लॉन्ग क्वेश्चन एक पेज से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। लेकिन लॉन्ग क्वेश्चन जब लिखो तो उसमें पैरा ज़रूर चेंज करना और जो मेन लाइन है उसको अंडरलाइन भी ज़रूर करना, ठीक है। तो आज हम आपको विस्टास के कौन-कौन से पार्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं यह आपको बताने जा रहा हूँ। इतना पढ़ लेना कल्याण हो जाएगा, पक्का, ये विश्वास रखो पाठक के ऊपर। देखिए बेटा, इंपॉर्टेंट लेसन्स विस्टास के बारे में। पहला पार्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, द थर्ड लेवल, तृतीय तल। इस पाठ को लिखा बेटा जैक फिनी ने ना बेटा। यह पाठ शॉर्ट क्वेश्चन के लिए और लॉन्ग क्वेश्चन के लिए दोनों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इसका लॉन्ग क्वेश्चन समझ रहे हो क्या बनता है कि what message does the writer want to give by this lesson, यानी कि इस पाठ के माध्यम से कौन सा संदेश लेखक आपको देना चाहता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, आपको जरूर पढ़ लेना है। यह पाठ आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, शॉर्ट क्वेश्चन के लिए भी और लॉन्ग क्वेश्चन के लिए भी, पक्की बात। तो पहले क्या याद करोगे बताओ? लॉन्ग क्वेश्चन नहीं, पहले आप शॉर्ट क्वेश्चन याद करें, लॉन्ग अपने आप ही बन जाएगा बेटा। देखोगे कि लॉन्ग में उसी प्रकार की लैंग्वेज फिर आपको मिलेगी, ठीक है, पक्का। अब इसमें विस्टास का दूसरा पार्ट है द टाइगर किंग।
ना बेटा, द महाराजा प्रतिबंधपुरम याद है, नौ नाम है इनके। साठ क्वेश्चन में आता है बेटा कि टाइगर किंग के नौ नाम कौन कौन से हैं, यह पूछा जाएगा। तो ये नौ नाम आपको याद रखना है, ठीक है। हमारी बात सुनो ना, जमेदार जनरल, किलेदार मेजर, सतव्याघ्र संहारी, विश्वभुवन सम्राट, जिलानी जंग, जंग बहादुर, M A D, A C T C, C R C K and tiger king. नौ नाम इनके हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इस पाठ को लिखा है काल्की ने। किसने लिखा बेटा? काल्की ने। इसके भी शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। हाँ पक्का ध्यान रखो, शॉर्ट क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लॉन्ग क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। तो आप कहोगे लॉन्ग क्वेश्चन कौन बनेगा बेटा? What are the attitudes of the humans about the wild animals, यानी कि मानव का जंगली जानवरों के प्रति कैसा दृष्टिकोण है, यह प्रश्न पूछा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद कर लेना, ठीक है। लेकिन पहले साठ क्वेश्चन याद करना, तभी जा करके आप अच्छा कर पाओगे, ठीक है। अब इसी पाठ में, इसी किताब से एक पाठ मोस्ट इंपॉर्टेंट है, journey to the end of the earth, पृथ्वी के अंत तक की यात्रा। इस पाठ को लिखा है तिसानी दोषी ने। अरे जो भारतीय हैं यार, नहीं, बहुत अच्छा पाठ है और यह पाठ आपके एसए के लिए भी इम्पोर्टेंट है ना बेटा, यानी एसए मतलब आर्टिकल के लिए भी। यह पाठ खूब अच्छे ढंग से पढ़ना बेटा। इसका शॉर्ट क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन लॉन्ग क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लॉन्ग क्वेश्चन क्या आता है? What was the programme of students on ice, बर्फ पर विद्यार्थी नामक प्रोग्राम क्या है, यह पूछा जाएगा बेटा। और यह बहुत ही खतरनाक पाठ है, ये, ये, ये क्वेश्चन तो आपका पक्का पूछा जाएगा बेटा, इसको जरूर याद कर लेना, ठीक है, पक्का। शॉर्ट क्वेश्चन भी और लॉन्ग क्वेश्चन भी। अब आया आपका चौथा पार्ट एनिमी, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें, बहुत खतरनाक है पाठ, बहुत लंबा है, पढ़ते पढ़ते उब गए होगे कि गुरुजी एक एक घंटा में समझा दिए, नहीं, यानी पूरा पार्ट पढ़ोगे टाइम लगेगा, ठीक है। लॉन्ग क्वेश्चन भी और शॉर्ट क्वेश्चन भी, जिसमें सदैव का करेक्टर जो है बहुत खतरनाक है, ठीक है। तो वह क्वेश्चन इसका जरूर पढ़ लेना। इसको लिखा है पर्ल एस बक ने। किसने लिखा है बेटा? पर्ल एस बक ने, ठीक है। बहुत अच्छा पाठ है, बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। तो ये आपको चार पार्ट हमारी तरफ से अगर आप याद किए हो तो कोई भी क्वेश्चन कहीं से भी पेपर बनेगा तो इनमें से आपका एक जरूर मिलेगा।
दो आएंगे, एक आपको करना होगा, बाकी और भी आएंगे, हम ये नहीं कह रहे हैं कि नहीं सब आएगा, यानी कि और भी आएंगे, लेकिन इन चारों में से आपका एक अवश्य फंसेगा हर पेपर में। इसलिए आप पढ़ेंगे the third level, the tiger king, journey to the end of the earth, the enemy. इन चारों पाठों को खूब अच्छे ढंग से आप तैयार कर लेना। निश्चित है कि आप परीक्षा में अच्छा कर पाओगे, आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा। Thank you.